लेकिन हमारे हिंदू नेता तथा कथित फ्रॉड हमारी एक रामचरितमानस की कोई चौपाई निकालते हैं और बोलते हैं जला दो जला दो, इसमें महिलाओं के लिए है, इसमें इसके लिए है, इसमें इसके लिए है। अरे ये तो पूरा मानवता का द्रोह कर रही है, ये तो पूरे मानवता के खतरे के लिए है। तुम्हारी हिम्मत है इसका एक पन्ना भी निकाल करके कहो कि ये गलत है, नहीं, क्योंकि तुम्हारा वोट बैंक खतरे में आ जाएगा। और रामचरितमानस को फट जला देते हो तुम, तुम रामायण को जला देते हो, तुम मनुस्मृति को जला देते हो। क्या किसी एक भी नेता ने खड़े होकर के किसी चौक चौराहे पर quran को हाथ में लेकर के कहा कि इसकी ये वाली बात मानवता के विरुद्ध जा रही है, हम इसको जलाएंगे? नहीं जला सकते, क्योंकि वो सब जानते हैं कि सनातनी तो सॉफ्ट है, इसके साथ कुछ भी कर दो, लेकिन ये मुसलमानों के साथ यदि एक टिप्पणी भी तुमने करी तो ये तुम्हें वहीं सुबह तुम्हारे हाथ में गुस्ताख नबी की एक सजा सरतन से जुदा तनसर से जुदा ये वाला पर्चा तुम्हारे हाथ में आ जाएगा। तो लोगों को मैं चाहता हूं कि स्वाध्याय करें, ये सोचने से पहले कि ये gautam khattar यहाँ पर आकर के या किसी चैनल पर आकर के शायद नफरत फैला रहा है या हिंदू मुसलमान में विभेद पैदा करना चाहता है। नहीं, मैं तो इतना प्रेम लेकर के आया हूं कि मैं इस देश के 35-40 करोड़ मुसलमान जो हमारे ही भाई थे, जिनकी चौथी पीढ़ी, पांचवी पीढ़ी, सातवीं पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, पहली पीढ़ी हिंदू थी, वो किसी कारणवश मुसलमान बन गए। मैं तो कह रहा हूं आपका मैं स्वागत करता हूं, मैं बाहें फैला करके खड़ा हूं, अरे अपने घर वापिस आ जाओ, ये तुम्हारा असली घर है। मानवता यदि तुम चाहते हो, अमन चाहते हो, चैन चाहते हो, सौहार्द चाहते हो, प्रेम चाहते हो, करुणा चाहते हो, अपनत्व चाहते हो, वास्तविक भाईचारा चाहते हो, मनुष्यता चाहते हो, इंसानियत चाहते हो, तो अपने घर में वापस आ जाओ। तुम्हें किसी ने बरगला दिया है, भटका दिया है, तुम्हारे पूर्वज सनातनी ही हैं। मैं किसी के प्रति द्वेष नहीं रखता हूं, आप वापिस आ जाइए, वापिस अपने घर में आ जाइए, आपका घर आपकी बाहें बघार करके स्वागत कर रहा है।
और अगर वो ना आना चाहे, वो उधर ही रहे लेकिन प्रेम से रहना चाहें।
प्रेम से कैसे रहेंगे? जब तक उनके मूल में ये नफरती फरमान होगा तब तक वो प्रेम से कैसे रहेंगे? बताइए कैसे रहेंगे? जब तक उनके मूल में ये है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने योग्य नहीं है और मोहम्मद साहब के बिना उसका कोई रसूल नहीं है, जब तक ये दिन में 5 बार अजान में पुकारा जाएगा तब तक वो कैसे रहेंगे? फिर तो उनको मालूम ही है ना कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने योग्य नहीं, और मेरा ये पड़ोसी रामनवमी पर, मेरा ये पड़ोसी राम मंदिर बनने पर, मेरा ये पड़ोसी भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि मांगने के लिए जब सड़क के बाहर शोभा यात्रा निकालता है राम जी का झंडा लेकर के, तो ये तो मेरे फरमान का द्रोह कर रहा है, क्योंकि मैं तो दिन में 5 बार बोल रहा हूं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत करने योग्य नहीं है, और ये जय जय श्री राम के नारे इस धरती पर लगा रहा है, ये इसको मैं नहीं लगाने दूंगा। इसीलिए वो मस्जिद पर खड़ा हो जाता है और नीचे से देख नीचे ऊपर से नीचे जा रहे हिंदुओं के ऊपर पत्थर बरसाता है, हिंदुओं के ऊपर बम फेंकता है, हिंदुओं के ऊपर कांच फेंकता है, वो तो करेगा ही जब तक मूल में ये फरमान है। तो इसीलिए उसको मूल में मानवता की जो मानवता का जो संदेश है वो मानना पड़ेगा।